दोस्तों, आज फिर एक बार एक नई रहस्यमयी कथा सुनाने जा रहा हूं। जी हां, आज मैं आपको पूर्वोत्तर राज्य असम लेकर चलता हूं। आज हम मां कामाख्या मंदिर के रहस्य के बारे में जानेंगे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। माता कामाख्या देवी मंदिर पूरे भारत में प्रसिद्ध है। धर्म पुराणों के अनुसार विष्णु भगवान ने अपने चक्र से माता सती के बव्वन भाग किए थे। जहां जहां यह भाग गिरे वहां पर माता का एक शक्तिपीठ बन गया। पौराणिक कथा के अनुसार जब देवी सती अपने योग शक्ति से अपना देह त्याग दी तो भगवान शिव उनको लेकर घूमने लगे। उसके बाद भगवान विष्णु अपने चक्र से उनका देह काटते गए तो नीलाचल पहाड़ी में भगवती सती की योनि गर्भ गिर गई और उस योनि गर्भ ने एक देवी का रूप धारण किया जिसे देवी कामाख्या कहा जाता है। इस जगह पर माता की योनि गिरी थी, इसलिए यहाँ उनकी कोई मूर्ति नहीं बल्कि योनि की पूजा होती है। आज यह जगह शक्तिशाली पीठ है। यह मंदिर इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है। भारतवर्ष के लोग इसे अघोरियों और तांत्रिक का गढ़ मानते हैं। यह मंदिर असम की राजधानी दिसपुर यानी आज का गुवाहाटी से लगभग 10 किमी दूर नीलांचल पर्वत पर स्थित है। मंदिर की खास बात यह है कि यहाँ न तो माता की कोई मूर्ति है और न ही कोई तस्वीर, बल्कि यहाँ एक कुंड है जो हमेशा ही फूलों से ढंका हुआ रहता है। इस मंदिर में देवी की योनि की पूजा होती है। आज भी माता यहाँ पर रजस्वला होती हैं। बताया जाता है कि कामाख्या देवी का मंदिर 22 जून से 25 जून तक बंद रहता है। माना जाता है कि इन दिनों में माता सती रजस्वला रहती हैं। इन तीन दिनों में पुरुष भी मंदिर में प्रवेश नहीं कर सकते। कहते हैं कि इन तीन दिनों में माता के दरबार में सफेद कपड़ा रखा जाता है जो तीन दिनों में लाल रंग का हो जाता है। इस समय Brahmaputra नदी का जल भी लाल हो जाता है। इस कपड़े को अम्बुवाची वस्त्र कहते हैं। इसे ही प्रसाद के रूप में भक्तों को दिया जाता है। मंदिर से जुड़ी और भी ऐसी रहस्यमयी बातें हैं जिन्हें जानने के बाद आप हैरत में पड़ जाएंगे। तो आइए जानते हैं कामाख्या देवी के मंदिर से जुड़ी दिलचस्प बातों के बारे में। आज यह जगह शक्तिशाली पीठ है। Durgapuja, पोहान ब्याह, दुर्गा देउल, बसंती पूजा, मदान देउल, अम्बुवासी और Mansa puja पर इस मंदिर की रौनक देखने मिलती है। मान्यता है कि जो लोग इस मंदिर के दर्शन तीन बार कर लेते हैं तो उन्हें सांसारिक भवबंधन से मुक्ति मिल जाती है। यह मंदिर तंत्र विद्या के लिए मशहूर है, इसीलिए दूर दूर से साधु संत भी यहाँ दर्शन के लिए आते हैं। हर साल यहाँ विशाल मेला लगता है जिसे ambubachi mela कहते हैं। ये मेला जून में लगता है। ये मेला उसी दौरान लगता है जब माता मासिक धर्म से होती है।
इस दौरान मंदिर में जाने की अनुमति किसी को नहीं होती। भक्तों की मनोकामना पूरी होने के बाद कन्या भोजन कराया जाता है। वहीं कुछ लोग यहाँ जानवरों की बलि देते हैं। खास बात यह है कि यहाँ मादा जानवरों की बलि नहीं दी जाती। कामाख्या देवी तांत्रिकों की मुख्य देवी हैं। इन्हें भगवान शिव की नववधू के रूप में पूजा जाता है। माना जाता है कि यहाँ पर तांत्रिक बुरी शक्तियां को बड़ी आसानी से दूर कर देते हैं। यहाँ के साधुओं के पास एक चमत्कारिक शक्ति होती है, जिसका इस्तेमाल वे बड़े ही सोच समझकर करते हैं। यह जगह तंत्र साधना के लिए भी महत्वपूर्ण जगह है। कहते हैं अगर किसी पर काला जादू हो तो मंदिर में मौजूद अघोरी और तांत्रिक इसे उतार देते हैं। इतना ही नहीं, यहाँ काला जादू किया भी जाता है। इस मंदिर के दर्शन के लिए बड़े बड़े सेलिब्रिटी, राजनेता और उद्योगपति भी आते हैं। अगर आप भी मां कामाख्या मंदिर के दर्शन करना चाहते हैं तो इस मंदिर में आने के लिए देश के किसी भी शहर से ट्रेन चलती है। सबसे नजदीक रेलवे स्टेशन है कामाख्या। कामाख्या स्टेशन से आप बाहर ऑटो, बस या टैक्सी से जा सकते हैं और हवाई जहाज से भी आ सकते हैं। उसके लिए नजदीकी गुवाहाटी एयरपोर्ट उतरना होगा। वहां से भी बस, टैक्सी की सुविधा है और रहने के लिए धर्मशाला, होटल, रेस्टोरेंट उपलब्ध है। अगर माता का आशीर्वाद पाना चाहते तो अगर यह वीडियो आप यूट्यूब में देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें या फेसबुक में देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें ताकि और लोगों को भी माता का रहस्य पता चल सके। फिर मिलते हैं अगली वीडियो पर, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहें।